मेरा नाम विनीत पांडे और आप देख रहे हैं 2Pi classes. बच्चों लास्ट वीडियो में हमने S Chand बुक से मोशन चैप्टर को फिनिश किया था, ठीक है। मोशन चैप्टर का अगर आपको S Chand बुक का पूरा सॉल्यूशन चाहिए तो यूट्यूब पे टाइप करिए motion S Chand solutions by 2Pi classes, तो आपको इसका पूरा प्लेलिस्ट मिल जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, अब इस वीडियो में हम स्टार्ट करने जा रहे हैं force and laws of motion. आपका S Chand बुक में पेज नंबर 55 ओपन करेंगे, ठीक है। तो very short answer type questions यहाँ से हम स्टार्ट कर रहे हैं बच्चों। इसके पहले force and laws of motion का एनसीईआरटी और एनसीईआरटी एग्जाम्पलर मैं पहले ही यूट्यूब पे अपलोड कर चुका हूँ चैनल पे, तो आप यूट्यूब पे सर्च करिए force and laws of motion NCERT solutions by 2Pi classes, तो उसका पूरा प्लेलिस्ट मिल जाएगा। इसी तरीके से force and laws of motion NCERT exemplar by 2Pi classes, तो इसका पूरा प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, आइए स्टार्ट करते हैं आज की class. So page number 55, very short answer type question. Question number 1 आपको पूछ रहा है what name is given to the product of mass and velocity of a body. Okay students, तो ध्यान से चेक करिए, मास और वेलोसिटी का अगर हम प्रोडक्ट करते हैं, ये मास है और ये we for velocity, इसका अगर हम प्रोडक्ट करेंगे m इंटू we, तो हमको एक फिजिकल क्वांटिटी मिलती है जिसको हम क्या बोलते हैं, मोमेंटम बोलते हैं। ओके, सो पी का मतलब क्या है, मोमेंटम है। यहाँ पे पी का मतलब क्या है, मोमेंटम है, ठीक है। आपने फॉर्मूला भी पढ़ा होगा, जिन्होंने नहीं पढ़ा याद कर लीजिए, P is equals to M into V, यानी कि P is equals to M V. Okay students, इस तरीके से तो ये मोमेंटम है और याद रखिएगा momentum is equals to mass into velocity, V का मतलब हो गया वेलोसिटी यहाँ पर, ठीक है। और मोमेंटम एक वेक्टर क्वांटिटी है, याद रखिएगा मोमेंटम क्या है, एक वेक्टर क्वांटिटी है। ओके स्टूडेंट्स, मोमेंटम एक वेक्टर क्वांटिटी है, हालांकि इन्होंने नहीं पूछा था, मैं जस्ट आपका रिवीजन करा रहा हूँ। मोमेंटम एक वेक्टर क्वांटिटी है, वेक्टर क्वांटिटी ऐसी क्वांटिटीज होती हैं जिनको जिनको बताने के लिए हमें डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड दोनों की जरूरत होती है, ठीक है ना। इसके अलावा यहीं पे लगे हाथ एक काम कर लो, इसका यूनिट भी निकाल लीजिए, यूनिट ऑफ मोमेंटम, मोमेंटम का एसआई यूनिट क्या आ जाएगा, बल्कि हमको लिखना चाहिए SI unit of momentum. Momentum का एसआई यूनिट क्या हो जाएगा, कैसे निकालेंगे, देखिए P is equals to क्या होता है, m into V. So mass का एसआई यूनिट इंटू वेलोसिटी का एसआई यूनिट, ठीक। मास का एसआई यूनिट क्या होता है, किलोग्राम इंटू वेलोसिटी का एसआई यूनिट होता है मीटर पर सेकंड। सो मोमेंटम का एसआई यूनिट आ जाएगा किलोग्राम मीटर पर सेकंड। इसको आप इस तरीके से भी लिख सकते हो, किलोग्राम मीटर, और ये सेकंड ऊपर जाएगा तो एस की पावर माइनस वन। इसको हम पढ़ते हैं kilogram metre per second. Okay students, ये रहा आंसर, आप नोट कर सकते हैं। The product of mass and velocity of a body is called momentum. Okay, note कर लीजिए। Now students question number 2 लेते हैं। कह रहा है कि name the physical quantity which is considered to be a measure of quantity of motion of a body. Okay, अब देखिए measure of quantity of motion, अब ये क्वांटिटी ऑफ मोशन फ्रेज है एक तरीके का, इसको सबसे पहले न्यूटन ने यूज किया था, ठीक है। क्वांटिटी ऑफ मोशन, देखो क्वांटिटी, इसका आंसर तो आप याद कर लोगे, मोमेंटम थोड़ा सा समझ भी लीजिए। क्वांटिटी ऑफ मोशन से ये बताना चाहते हैं, ध्यान से सुनिए, मोमेंटम का फॉर्मूला तो आपको पता है, ठीक है ना। मोमेंटम का फॉर्मूला भी हमने क्वेश्चन नंबर 1 में डिस्कस किया, P is equals to M into V। इसको थोड़ा समझ लेते हैं क्वांटिटी ऑफ मोशन को ध्यान से, एक एग्जाम्पल से, छोटे से एग्जाम्पल से। मान लीजिए बच्चों कोई बॉल है, ओके, और ये बॉल का मास अभी बहुत कम है, ठीक है, कोई छोटी सी बॉल है और इसका मास है लेट से अभी मान लो जस्ट एग्जांपल के लिए मैं आपको बता रहा हूँ वन, वन यूनिट, ओके। अब मैं मास का यूनिट किलोग्राम नहीं ले रहा हूँ क्योंकि वन किलोग्राम की बॉल नहीं होती है, ठीक है, वन यूनिट की बॉल है, आप समझ जाओ, बॉल है, उसकी क्वांटिटी ऑफ मास कितना वन यूनिट है, समझाने के लिए बता रहा हूँ, ठीक। अब देखिए, मान लीजिए कि इसकी बॉल तो ये छोटी सी है, ठीक, मास इसका बहुत कम है, मान लो वन यूनिट होगा कुछ, वन ग्राम, वन ग्राम होगा कुछ, ठीक है, वन ग्राम तो बहुत ही छोटा हो जाएगा, ठीक है, <laughs> चलो टेन ग्राम ले लो, कोई बात नहीं है, ठीक है, चलो टेन ग्राम ले लो, ओके, अब ठीक है। अब सुनो, यहाँ पर अगर इसको आप वेलोसिटी दोगे कितनी, मास तो बहुत कम है, ठीक, अब इसको मैंने आपको ऐसे फेंक के मारा ऐसे, ठीक, तो जब ऐसे आपको मैं फेंक के ऐसे मारूंगा इसको, अगर मैं धीरे से फेंकता हूँ, धीरे से का मतलब है वेलोसिटी लेस है, ये धीरे से फेंका तो वेलोसिटी लेस है, तो आपको चोट नहीं लगेगी, यानी कि आपके ऊपर ये बॉडी Force नहीं लगा पाएगी ना, इसका क्वांटिटी ऑफ मोशन ज़्यादा अच्छा नहीं है, समझो जरा बात को, इसका क्वांटिटी ऑफ मोशन ज़्यादा अच्छा नहीं है। वेलोसिटी मान लो दी मैंने आपको वन मीटर पर सेकेंड की, ओके, तो मास को आप चाहो तो किलोग्राम में चेंज कर लो पहले, ठीक, किलोग्राम में कितना हो जाएगा, टेन डिवाइडेड बाय थाउजेंड कर लोगे तो ग्राम आ जाएगा किसमें, किलोग्राम में, ठीक है ना। ग्राम को किलोग्राम में कैसे चेंज करते हैं, थाउजेंड से डिवाइड करके, ये कैंसिल हो जाएगा, यहाँ से आ जाएगा zero point zero one kilogram. Okay students, अब यहाँ से अगर आप मास इंटू वेलोसिटी निकालोगे, यानी कि इसका मोमेंटम निकालोगे, P is equals to M into V, okay, ये देखिए तो कितना आ जाएगा यहाँ से zero point zero one kilogram into velocity कितनी है one, one into zero point zero one, zero point zero one kilogram metre per second. तो आप बोलोगे इसका मोमेंटम कितना है, zero point zero one kilogram metre per second, ठीक। इसका क्वांटिटी ऑफ मोशन ज़्यादा अच्छा नहीं है। अब इसी बॉल को ध्यान से चेक करो, बॉल वही है आपकी, मास कितना है इसका, जीरो पॉइंट कितना था, जीरो पॉइंट जीरो वन किलोग्राम है ना, यानी कि टेन ग्राम, ओके। तो मास आपका वही है, मास नहीं चेंज हुआ है, zero point zero one kilogram ही आपका मास है, लेकिन वेलोसिटी मैंने कर दी इस बार फास्ट, तेज फेंक के मारा, ज़्यादा Force लगा के फेंका, ये ऐसा, तो आपको चोट लग सकती है, ठीक है। मान लो मैंने इसकी वेलोसिटी ले ली ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड, ये लीजिए, बहुत तेज़ी से फेंका मैंने। अब देख लो यहाँ पे पी की वैल्यू निकालो, P is equals to M into V, कितना हो जाएगा, एम कितना है zero point zero one into V कितना है ट्वेंटी, ओके, यहाँ से पॉइंट हटाओगे हंड्रेड, ट्वेंटी वन ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव ज़ा, ठीक, one upon five, one upon five कितना हो जाएगा आपका, सॉल्व कर लीजिए, one divided by five, five zero ज़ा जीरो, वन डेसिमल लगाएंगे, जीरो बढ़ाएंगे, फाइव टू ज़ा टेन। जस्ट मैं आपको बस बताना चाहता हूँ, ध्यान से चेक करो कितना आ रहा है, zero point two kilogram metre per second, kilogram metre per second, ठीक। बस मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, यहाँ देखिए नंबर बड़ा आ रहा है, zero point two, zero point zero one से बड़ा है, आपको चोट भी लगी है ना कि हम इस केस में बोलेंगे क्वांटिटी ऑफ मोशन क्या है, ज़्यादा है। अब देखा आपने यहाँ पे क्वांटिटी ऑफ मोशन डिपेंड कर रहा है किसके ऊपर, वेलोसिटी के ऊपर। मास तो वही है, जैसे ही आपने वेलोसिटी बढ़ा दी आपका क्वांटिटी ऑफ मोशन बढ़ गया, यानी कि आपका मोमेंटम बढ़ गया, ठीक। यानी कि मोमेंटम किसके ऊपर डिपेंड करता है, वेलोसिटी के ऊपर, नंबर वन। दूसरा एग्जांपल आप देख सकते हो, दूसरे एग्जांपल में हमने क्या किया, वेलोसिटी फिक्स कर दिया। अभी हमने मास फिक्स किया था, वेलोसिटी चेंज कर रहे थे। दूसरे एग्जांपल में देखिए हमने क्या किया, यहाँ पर हम मास चेंज करेंगे, वेलोसिटी फिक्स रखेंगे। मान लो ये वन किलोग्राम का हमने एक ऑब्जेक्ट लिया, ठीक, यहाँ पे मास कितना है, एम की वैल्यू कितनी, वन किलोग्राम, और इसको हमने फेंका वन मीटर पर सेकेंड से, ठीक। सो ये जाके सामने किसी दीवार पर टकराती है और दीवार के ऊपर चोट करती है, मान लो, ठीक है, बहुत आसान भाषा में आपको बता रहा हूँ। तो मोमेंटम अगर हम निकालेंगे एम इंटू we कितना हो जाएगा, एम कितना है वन, वी कितना है वन। अब किलोग्राम में जानबूझ के ले लिया इस बार, ठीक है ना। तो one into one, one kilogram metre per second आ जाएगा। कितना आ जाएगा, वन किलोग्राम मीटर पर सेकेंड आ जाएगा। वन इंटू वन, वन होता है, ओके, और वन किलोग्राम मीटर पर सेकेंड आ गया है, ठीक। अब यहाँ पे सेकेंड केस देखिए, वेलोसिटी तो हमने फिक्स रखी, वन मीटर पर सेकेंड से ही फेंक रहे हैं सामने, लेकिन ये बॉल हो, बॉल या जो भी ऑब्जेक्ट है उससे मतलब नहीं है। ये हो गया यहाँ पे मान लो फोर किलोग्राम का, ठीक। अब अगर आप पी की वैल्यू निकालोगे कितना आएगा, एम इंटू वी, एम कितना है फोर और वी कितना है इस बार वन। तो वेलोसिटी हमने नहीं चेंज करी, four into one four kilogram metre per second. थोड़ा आपको फील आ रहा होगा, ये जो बड़ी वाली बॉडी अगर उतनी ही वेलोसिटी से हम फेंके हैं सामने तो दीवार पे ज़्यादा चोट करेगी, ठीक। यानी कि यहाँ पर हम बोलेंगे क्वांटिटी ऑफ मोशन ज़्यादा है। तो देखा आपने इस बार हमने क्या किया, वेलोसिटी को फिक्स कर लिया। यहाँ भी वेलोसिटी वन मीटर पर सेकंड है, यहाँ भी वेलोसिटी वन मीटर पर सेकंड है, मास यहाँ पे बढ़ा दिया हमने, ठीक। तो जब आप मास बढ़ा दोगे तो क्वांटिटी ऑफ मोशन बढ़ गया, यानी कि कोई तो ऐसी फिजिकल क्वांटिटी है जो कि क्वांटिटी ऑफ मोशन को बताती है कि ऑब्जेक्ट जाएगा तो सामने कितनी तेजी से चोट करेगा, ऐसे सोचो आप। और वो फिजिकल क्वांटिटी का नाम क्या रखा गया, मोमेंटम रखा गया, जो कि दो चीज़ों पे डिपेंड, दो, दो चीज़ों का मतलब है दो फिजिकल क्वांटिटीज पे डिपेंड करती है, मास पे और वेलोसिटी पे। यदि आपने मास फिक्स रखा, वेलोसिटी बढ़ा दी, तब भी ये क्वांटिटी ऑफ मोशन बढ़ जाएगा, यानी कि मोमेंटम बढ़ जाएगा। और यदि आपने यदि आपने मास फिक्स रखा, ये वाले केस में देखिए मास टेन ग्राम, उधर भी कितना था टेन ग्राम का मतलब zero point one kilogram, zero point one kilogram. यदि आपने मास फिक्स कर दिया और वेलोसिटी आप वेरी कर रहे हो, ठीक, जब आप वेलोसिटी बढ़ा दोगे तो आपको ज़्यादा मोमेंटम मिलेगा, यानी कि क्वांटिटी ऑफ मोशन क्या हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा ऑब्जेक्ट का, समझ गए। यानी कि कोई फिजिकल क्वांटिटी ऐसी है जो क्या बताती है, क्वांटिटी ऑफ मोशन को बताती है, और वो फिजिकल क्वांटिटी का नाम क्या है, मोमेंटम। वो दो फिजिकल क्वांटिटीज पे डिपेंड करती है, P is directly proportional to mass as well as P is directly proportional to velocity। मतलब वेलोसिटी बढ़ा दोगे तब भी मोमेंटम बढ़ेगा, मास बढ़ाओगे तब भी मोमेंटम बढ़ जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, तो ध्यान रखिएगा, इसलिए बोला जाता है कि momentum is equal to mass into velocity, ठीक। ओके, यहीं पे इसको स्टॉप करते हैं, डिटेल करने में तो बहुत डिटेल किया जा सकता है। चलिए, तो इन्होंने हमसे बोला था name the physical quantity which is considered to be the measure of the quantity of motion, ठीक। सो क्वांटिटी ऑफ मोशन को हम बताते हैं किससे, एक फिजिकल क्वांटिटी जिसका नाम क्या है, मोमेंटम है। तो momentum is the physical quantity which is considered to be a measure of the quantity of motion of a body. Okay students, note कर लीजिए।
Now students, question number 3 is very easy question. What is the SI unit of momentum? Okay, momentum का एसआई यूनिट क्या है? सो मोमेंटम का फॉर्मूला आप लोग को पता होगा बच्चों, P is equals to क्या होता है, M into V। P का मतलब मोमेंटम, M का मतलब मास, V का मतलब वेलोसिटी। अब मास की एसआई यूनिट क्या होती है, किलोग्राम। मास को हम लोग किलोग्राम में मेजर करते हैं, इनटू वेलोसिटी की एसआई यूनिट चैप्टर नंबर 1 में पढ़ा है आपने, क्या होता है, मीटर पर सेकेंड। ओके, तो यहाँ से आंसर क्या आ जाएगा, किलोग्राम मीटर पर सेकेंड। तो मोमेंटम का एसआई यूनिट क्या हो गया, kilogram metre per second. Kilogram metre per second को ऐसे भी लिखते हैं, किलोग्राम मीटर, और ये नीचे सेकंड है तो सेकंड की पावर कुछ नहीं है तो हम क्या मान, यहाँ पे करके दिखाता हूँ मैं, ये देखो जैसे ये मीटर पर सेकंड लिखा है तो सेकंड की पावर 1, अब इसको ऊपर ले जाओगे न्यूमरेटर में, एम में मल्टीप्लाई करोगे तो ये क्या हो जाएगा, एम इंटू एस की पावर माइनस वन, ठीक। तो इसको ऐसे भी लिखते हैं किलोग्राम मीटर पर सेकंड। आप इसको ऐसे लिख सकते हो या तो ऐसे लिख सकते हो। ओके स्टूडेंट्स, सो मोमेंटम की एसआई यूनिट क्या है, kilogram metre per second. Okay, note कर लीजिए। Now students question number 4, state whether momentum is a scalar और वेक्टर क्वांटिटी। तो आंसर इज बच्चों, मोमेंटम का फॉर्मूला होता है P is equals to M into V। Okay students, <clears throat> तो मोमेंटम आपकी एक वेक्टर क्वांटिटी। वेक्टर क्वांटिटीज क्या होती हैं, ऐसी फिजिकल क्वांटिटीज जिनके पास मैग्नीट्यूड भी होता है और डायरेक्शन भी होती है। ओके, अगर आप थोड़ा सा ध्यान से देखोगे तो मोमेंटम डिपेंड कर रहा है किसके ऊपर, वेलोसिटी के ऊपर। अब देखो मास के ऊपर भी डिपेंड कर रहा है, लेकिन मास क्या है आपका, मास एक स्केलर क्वांटिटी, यानी कि जब भी आप किसी बॉडी का मास बताते हो तो आप ओनली मैग्नीट्यूड की बात करते हो, डायरेक्शन की बात तो करते नहीं हो, ठीक है, ओनली मैग्नीट्यूड की बात करते हो। जैसे कि आप मास को बोलते हो तो आप बोलते हो मास 5 किलोग्राम है, कोई डायरेक्शन तो नहीं बताते हो ना, ऐसा तो नहीं बताते हो कि मास साउथ डायरेक्शन में 5 किलोग्राम है, ऐसा तो नहीं बताते, तो मास तो हो गई स्केलर। लेकिन वेलोसिटी आपकी वेक्टर क्वांटिटी होती है, हमने चैप्टर नंबर 1 में पढ़ा। वेलोसिटी को बताने के लिए मैग्नीट्यूड डायरेक्शन दोनों की जरूरत होती है। तो मोमेंटम डिपेंड कर रहा है वेलोसिटी पे, तो मोमेंटम भी क्या है, एक वेक्टर क्वांटिटी। मोमेंटम को बताने के लिए आपको डायरेक्शन की जरूरत भी पड़ेगी और मैग्नीट्यूड की जरूरत भी पड़ेगी। एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए कि ये वॉल है, ठीक, और ये बॉडी इधर जा रही है, इसका मास है मान लो 2 किलोग्राम let us से, ओके, और ये वेस्ट है और दीवार है ईस्ट की तरफ, ठीक, तो वेस्ट से ईस्ट ये बॉडी जा रही है, मास 2 किलोग्राम है और इसकी जो वेलोसिटी है वो है 3 मीटर पर सेकेंड। ओके, तो इसका जो मोमेंटम आएगा वो कितना आएगा, मास है 2 और v है 3, 2 3 का कितना हो जाएगा 6, ठीक है, मास की यूनिट हो गई किलोग्राम और वेलोसिटी हो गई मीटर पर सेकंड, so kilogram metre per second, so the momentum is 6 kilogram metre per second. ये तो हो गया इसका मैग्नीट्यूड, ये जो 6 किलोग्राम मीटर पर सेकंड है ये हो गया इसका मैग्नीट्यूड। और डायरेक्शन, डायरेक्शन है वेस्ट से ईस्ट की तरफ, ये ऐसे जा रही है, ये देखिए, तो ये क्या आपका एक वेक्टर क्वांटिटी है। ओके स्टूडेंट्स, तो याद रखिएगा momentum is a vector quantity, इसको बताने के लिए डायरेक्शन की जरूरत भी पड़ती है। ओके, नोट कर लीजिए।
Now students लेते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। आपको बोल रहा है कि what is the total momentum of the bullet and the gun before firing. जब आप फायर नहीं करते हो तो गन और बुलेट का टोटल मोमेंटम कितना होता है। अब ध्यान दें, ये देखिए एक गन बना लेते हैं, इस तरीके से एक गन बना ली, ये देखिए गन है, ओके, ये गन है और इस गन में ये, ये इसका ट्रिगर है इस तरीके से, ओके, ये गन है और इस गन में एक बुलेट है, ओके, let us से यहाँ पे बुलेट बना लेते हैं येलो कलर की, ये ऐसे ये बुलेट है, अभी फायर नहीं किया है तो बुलेट इसके अंदर है। ओके स्टूडेंट्स, अब मान लो कि मास ऑफ द गन कितना है, मास ऑफ द गन कितना है, मैं एरो लगा के दिखा दूं, जल्दी जल्दी करते हैं, है ना। मास ऑफ द गन है एम वन, ये लिखिए, व्हाइट कलर से गन बनाई, व्हाइट कलर से एम वन लिखा है, मास ऑफ द गन है एम वन और मास ऑफ द बुलेट है एम टू, ठीक। अब सुनिए, अगर मैं आपसे बोल रहा हूं कि what is the momentum of gun, यानी कि पी वन कितना हो जाएगा, मोमेंटम का फॉर्मूला याद है आप लोग को, मोमेंटम का फॉर्मूला क्या होता है, P is equals to M into V होता है, जहां पर वी क्या है, वेलोसिटी है, एम क्या है, उस बॉडी का मास है। अब एक बात बताओ, गन जब फायर आपने नहीं करी है तो गन तो सिंपल हमने ऐसे पकड़ा हुआ है या कहीं रखी हुई है, तो गन की वेलोसिटी कितनी है, जीरो है, है ना। तो जब हमने फायर नहीं किया तो फायर करने से पहले गन की वेलोसिटी कितनी है, जीरो है, यानी कि गन की वेलोसिटी को अगर we one से दिखा रहे हैं तो वो जीरो है, करेक्ट। अब फॉर्मूला लगा दीजिए, momentum of the gun is equals to कितना हो जाएगा, मास इंटू वेलोसिटी। गन का मास एम वन और गन की वेलोसिटी कितनी है, we one है, ओके। सो गन का मोमेंटम आ जाएगा M one into V one कितना है, जीरो है। क्यों, गन रेस्ट पे है ना, तो गन की वेलोसिटी कितनी होगी, जीरो, गन रुकी हुई है रेस्ट पे, okay. Zero into M one zero, so P one is equals to कितना आ गया, zero kilogram metre per second. Kilogram metre per second क्यों लिख रहे हैं, क्योंकि मोमेंटम की यूनिट क्या होती है, किलोग्राम मीटर पर सेकेंड, ठीक है। अभी प्रीवियस क्वेश्चंस में मैंने आपको बताया। तो ये हो गई गन की मोमेंटम, गन का मोमेंटम। अब इसी तरीके से आप, ये बुलेट है और बुलेट की वेलोसिटी कितनी है, सपोज we to है, बिफोर फायरिंग इसकी वेलोसिटी मान लो भाई we to है, ठीक। अब बुलेट भी तो रेस्ट पर है तो इसकी भी वेलोसिटी जीरो हो जाएगी, इसका मास कितना है एम टू, तो बुलेट का जो मोमेंटम है इसको मैं येलो कलर से दिखा रहा हूँ बुलेट के लिए सब कुछ, ठीक। पी टू ये कितना हो जाएगा M two into V two, यानी कि mass of the bullet M two और into velocity of the bullet, okay. Mass M two होगा, मास कुछ ना कुछ होगा, लेकिन वेलोसिटी कितनी है, जीरो है, zero into something zero, so momentum हो गया बुलेट का कितना, जीरो। अब टोटल मोमेंटम अगर आप निकालोगे before firing, total momentum before firing ये हो जाएगा आपका कितना, P one plus P two, दोनों मोमेंटम को हम ऐड कर देंगे, पी वन भी जीरो है, पी टू भी जीरो है, ठीक। तो आंसर आ गया जीरो, यानी कि टोटल मोमेंटम बिफोर फायरिंग, पूरे सिस्टम का टोटल मोमेंटम कितना है, जीरो है। तो बस यही है, the total momentum of the bullet and gun before it is fired is zero. बात समझ में आ गई। अब सुनो नेक्स्ट क्वेश्चंस में, अभी जब हम गन को फायर नहीं करेंगे तो वहां पर जब तक हम फायर नहीं करेंगे बिफोर फायरिंग अगर हम गन की वेलोसिटी को u1 से दिखा दें और बुलेट की वेलोसिटी को u2 से दिखा दें तो आप परेशान मत होना, उससे फर्क नहीं होता है ना, कुछ भी u1 से दिखा दो, u2 से दिखा दो, ठीक। तो इसको आप नोट कर लीजिए। Now students question number six, very easy question, name the physical quantity whose unit is kilogram metre per second. तो हमको पता है मोमेंटम का फॉर्मूला क्या होता है, P is equals to M into V. Okay, M क्या होता है, मास, मास का एसआई यूनिट क्या होता है, किलोग्राम इनटू वेलोसिटी का एसआई यूनिट क्या होता है, मीटर पर सेकेंड। सो आंसर कितना आएगा, किलोग्राम मीटर पर सेकेंड। तो इस तरीके से मोमेंटम की जो फिजिकल मोमेंटम फिजिकल क्वांटिटी जो है उसका जो यूनिट है SI unit kilogram metre per second होता है, यानी कि किलोग्राम मीटर पर सेकेंड कौन सी फिजिकल क्वांटिटी की यूनिट है, मोमेंटम की। तो बस हमने आंसर लिख दिया, momentum is the physical quantity whose unit is kilogram metre per second. Okay, momentum एक ऐसी फिजिकल क्वांटिटी जिसकी यूनिट क्या है, किलोग्राम मीटर पर सेकेंड है। नोट कर लीजिए। Now students, question number 7 is a very easy question. What will be the momentum of a body of mass m moving with the velocity v? बहुत easy, आपको पता है P for momentum होता है, P का मतलब momentum होता है। Momentum क्या होता है, mass into velocity। Mass कितना दिया है m और velocity कितना दिया हुआ है v। M into v करके आंसर कितना आ जाएगा, mv। ये लीजिए। ओके, सो मोमेंटम कितना हो गया, m into v या फिर mv। तो momentum of a body having mass m and velocity v is given by m into v। Now students, question number 8 में आपको बोल रहा है what is the usual name of the forces which can produce motion in a body which can not लिखा हुआ है, okay, which can not produce motion in a body but only change changes its shape. अब ऐसे कौन से फोर्सेस होते हैं, ऐसे फोर्सेस बैलेंस Force होते हैं। ओके, अब देखिए बैलेंस फोर्सेस क्या होते हैं, थोड़ा सा समझ लीजिए। बैलेंस फोर्सेस ऐसे फोर्सेस होते हैं, ठीक है, मान लीजिए देखिए ये कोई ऑब्जेक्ट है, ठीक, अब इस ऑब्जेक्ट को लीजिए पकड़िए आप, फाइव न्यूटन से आप अपनी तरफ खींच रहे हो, फाइव न्यूटन से मैं अपनी तरफ खींच रहा हूँ, ठीक, क्या हो रहा है ये देखिए, ये कोई ऑब्जेक्ट है, ओके, बना लेते हैं यहाँ पे, ये देखिए बच्चों ये एक ऑब्जेक्ट है, इसको फाइव न्यूटन से आप अपनी तरफ खींच रहे हो और फाइव न्यूटन से मैं अपनी तरफ खींच रहा हूँ। ओके स्टूडेंट्स, अब बताइए क्या इस पे Force लग रहे हैं? यस सर, कितने Force लग रहे हैं? टू Force लग रहे हैं, एक राइट राइट डायरेक्शन में, एक लेफ्ट डायरेक्शन में, ठीक है, तो टू फोर्सेस तो लग रहे हैं। एफ वन, एफ वन कितना है? फाइव न्यूटन, एफ टू कितना है? ये भी कितना है? फाइव न्यूटन है, ठीक है स्टूडेंट्स। लेकिन ये बॉडी कहीं मूव नहीं करेगी, ये मोशन नहीं करेगी, क्यों? आपने जो फाइव लगाया, मतलब सीधे शब्दों में बोले तो आपने जितना दम लगाया उतना ही दम मैंने लगाया। ये देखिए इस तरीके से ना आपकी तरफ जाएगी ना मेरी तरफ जाएगी, ठीक है ना। यानी कि इसका जो रिजल्टेंट है, जितने भी Force लगे, कितने लग रहे हैं? टू, टू से ज्यादा भी लग सकते हैं, जस्ट मैं आपको बहुत ईजी एग्जांपल दे रहा हूँ, ठीक है। टू Force लगे और इन दोनों Force का जो रिजल्टेंट Force है, यानी कि इसका जो इक्विवेलेंट Force है, इसका जो रिजल्टेंट है वो कितना है? जीरो है। कैसे? फाइव इधर लगा, फाइव इधर, नेट Force कितना आ गया? जीरो। नेट Force कितना आ गया? जीरो। फाइव ने फाइव को कैंसिल कर दिया, सीधी सी बात है, फाइव ने फाइव को कैंसिल कर दिया, ये वाले फाइव ने फाइव को कैंसिल कर दिया क्योंकि इनकी डायरेक्शन ऑपोजिट है। एक्चुअल में Force क्या होता है? वेक्टर क्वांटिटी होती है, ठीक है। तो नेट Force यदि आप यहाँ पे निकालेंगे तो नेट Force का मतलब होता है रिजल्टेंट Force. नेट Force बोलो या रिजल्टेंट Force बोलो या आप इक्विवेलेंट Force बोलो, बात क्या है, सेम है। या आप इक्विवेलेंट Force बोलो, बात क्या है, सेम है। तो यहाँ जो इक्विवेलेंट Force, नेट Force निकालोगे, कैसे निकालोगे? राइट वाला Force आप प्लस का ले लो और लेफ्ट वाला Force आप माइनस का ले लो। कोई बोलेगा ऐसा क्यों कर दिया आपने, प्लस माइनस क्यों लगाया, उसको बोल देना कि भाई देखो Force एक वेक्टर क्वांटिटी है और वेक्टर क्वांटिटी के बाद डायरेक्शन होती है, ठीक। तो राइट वाली डायरेक्शन को दिखाने के लिए प्लस साइन और लेफ्ट में जो Force लगा उसकी डायरेक्शन को दिखाने के लिए माइनस साइन। अब नेट Force कैसे आ जाएगा, दिस प्लस दिस, यानी कि F one plus F two, okay. So F one कितना है, प्लस फाइव, और ये वाला प्लस ऐसे ही, और एफ टू कितना है, माइनस फाइव। तो यहाँ से आ जाएगा प्लस फाइव और plus minus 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 five plus five minus five cancel, और नेट Force हो गया जीरो न्यूटन, यानी कि इसके ऊपर रिजल्टेंट कितना आ गया, जीरो न्यूटन, ओके। तो यहाँ पर एफ रिजल्टेंट कितना आ गया, जितने भी Force लग रहे हैं, ठीक है, उन सब Force को मिला के रिजल्टेंट, दो ही तो Force लग रहे हैं यहाँ पे, इसका रिजल्टेंट कितना आ गया, जीरो आ गया। तो ऐसे फोर्सेस बैलेंस फोर्सेस कहलाते हैं। कैसे Force? ऐसे फोर्सेस, ऐसे फोर्सेस जिनका रिजल्टेंट कितना होता है, जीरो होता है, उनको हम क्या बोलते हैं, बैलेंस फोर्सेस। तो यहाँ पर एफ वन एफ टू किसके एग्जाम्पल हैं, बैलेंस फोर्सेस के एग्जाम्पल हैं। और बैलेंस Force बॉडी में मोशन नहीं प्रोड्यूस कर सकते हैं, ध्यान से सुन लीजिए। ये अगर स्टेशनरी बॉडी है, रुकी हुई बॉडी है, तो ये रुकी रहेगी। आप फाइव से खींचो, मैं फाइव से खींचता हूँ, रुकी रहेगी, ठीक। तो बैलेंस Force होते हैं जो, वो क्या नहीं कर सकते हैं, can not, can not produce, can not produce motion, ये मोशन प्रोड्यूस नहीं कर सकते। और क्या नहीं कर सकते, अगर कोई बॉडी मोशन कर रही है तो उसको ये, उसके मोशन को ये डिस्टर्ब भी नहीं कर सकते हैं, यानी कि उसको रोक भी नहीं सकते हैं, ऐसे समझ लो आसान शब्दों में। देखो मान लो ये एक एरोप्लेन जा रहा है, मान लो, अज्यूम करो, ठीक है, या ये ऑब्जेक्ट जा रहा है, एरोप्लेन नहीं, चलो छोड़ो, ये ऑब्जेक्ट जा रहा है, ये ऐसा ऑब्जेक्ट जा रहा है। अब सोचो मैं और आप सुपरमैन बन के आए हवा में और उसको पकड़ लें, आप एट द इंस्टेंट आना है आपको भी मेरे को भी, हम दोनों आए, ये चल रहा था अपना बढ़िया, सपोज ये एक, एक कांस्टेंट स्पीड से जा रहा है और मैं पीछे से आया, आप आगे से आए और इसको पकड़ लिया, आप अपनी तरफ फाइव न्यूटन से खींचते उसको चलते हुए, चल रहा था चल रहा था, हम दोनों हवा में उछल के आए ऐसे, फाइव न्यूटन से मैंने इधर खींचा, फाइव न्यूटन से आपने इधर खींचा। सुनो ये अभी भी जितनी स्पीड से चल रहा था उतने से ही चलेगा, यस सर, इसका मोशन डिस्टर्ब नहीं हुआ, क्यों? फिर से वही बात हो गई, फाइव फाइव कैंसिल हो गया, चल रहा था तो क्या हुआ, नेट Force तो जीरो आ गया ना, ठीक है, फिर से रिजल्टेंट Force जीरो आ गया। यानी कि जो बैलेंस Force होते हैं, फिर से बैलेंस Force का एग्जांपल है, बैलेंस Force मोशन प्रोड्यूस नहीं कर सकते हैं और can not stop, can not stop a body, can not stop a body which is already in motion, which is already in motion, ठीक है, ओके स्टूडेंट्स। तो बैलेंस Force ये दो काम नहीं कर सकते हैं, बॉडी में मोशन नहीं प्रोड्यूस कर सकते हैं, और अगर कोई बॉडी मोशन कर रही है तो उसको स्टॉप नहीं कर सकते हैं, उसके मोशन को डिस्टर्ब नहीं कर सकते हैं, उसको रोक नहीं सकते हैं, सीधे शब्दों में सुनो, ठीक। अब सुनिए आगे, तो बैलेंस फोर्सेस क्या कर सकते हैं? तो जवाब है बैलेंस फोर्सेस बॉडी का शेप चेंज कर सकते हैं, याद रखिएगा। बैलेंस फोर्सेस बॉडी का शेप चेंज कर सकते हैं। बैलेंस फोर्स क्या कर सकते हैं? ये क्या कर सकते हैं? Can, can change the shape of a body, can balance forces can change, can change the shape, can change the shape of the body. अब सर इसका एग्जांपल बता दो, can change the shape of the body, इसका एग्जांपल दें। मान लीजिए बच्चों ये रबर का ब्लॉक होता, रबर, रबर, अरे रबर जो लचीली होते हैं, इलास्टिक रबर, ठीक, रबर का बना ब्लॉक होता है ये। अभी तो ये बहुत रिजिड है, प्लास्टिक का है, बहुत रिजिड प्लास्टिक है। मान लो रबर का बना होता है, ठीक। अब आप इधर से खींच रहे हो, मैं इधर से खींच रहा हूँ, फाइव फाइव न्यूटन से, तो क्या होगा सोचो, ये ब्लॉक ऐसे एलोंगेटेड हो जाएगा, खिंच जाएगा थोड़ा सा। रबर का बना ब्लॉक है भाई, लास्ट, लास्ट, इसमें इलास्टिसिटी है, ये इस तरीके से, यानी कि अपना शेप चेंज कर सकता है। ऐसा था और आपने उधर से खींचा, मैंने इधर से खींचा, ये इस तरीके से देखिए इसका शेप चेंज हो गया, थोड़ा सा एलोंगेटेड हो जाएगा, लंबा हो जाएगा, वापस इसको छोड़ दोगे ऐसा हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से लगा कुछ फोर्स और यहाँ से लगा, ठीक, और दोनों फोर्सेस इक्वल एंड ऑपोजिट थे, एक ही बॉडी पे लग रहे थे, बैलेंस फोर्स का एग्जाम्पल है, तो शायद इसका शेप चेंज हो जाए। और क्या कर सकते थे, ये रबर का ब्लॉक है, फाइव न्यूटन से आप इधर से दबाइए, मैं इधर से दबाता हूँ, इसको इस तरीके से कंप्रेस करते हैं, ये देखिए, तो ये थोड़ा स्क्वीज हो जाएगा, थोड़ा सिकुड़ जाएगा, या सिंपल शब्दों में फिजिक्स की भाषा में बोले थोड़ा कंप्रेस हो जाएगा ये, ठीक, कंप्रेस हो जाएगा भाई, फिर से इसका शेप चेंज हो जाएगा, इसका आकार चेंज हो जाएगा। और एग्जाम्पल आप ले सकते हो, एक बलून ले लीजिए, ये देखिए, ये बलून ले लीजिए, इस तरीके से बलून है, ठीक, इधर फिंगर से प्रेस करो, इधर से करो, ये फिंगर से इधर से प्रेस किया और इधर से ये ऐसे प्रेस करोगे तो गुब्बारा पिचक जाता है, देखा आपने थोड़ा सा, <laughs> ठीक है ना। यानी कि आपने इधर से भी लगाया मान लीजिए 0.5 न्यूटन, इधर से भी 0.5 न्यूटन, ये ऐसे दोनों ने एक दूसरे को क्या कर दिया, कैंसिल। तो गुब्बारे के ऊपर नेट फोर्स कितना है, जीरो है, यानी कि गुब्बारा मोशन तो नहीं करेगा, ना इधर जाएगा ना इधर जाएगा, लेकिन अपना शेप चेंज कर लेगा। तो कौन से फोर्स शेप चेंज कर सकते हैं? तो जवाब है बैलेंस फोर्स शेप चेंज कर सकते हैं, बस। ये देखिए कह रहा है बैलेंस पूछ रहा था what is the usual name of the forces which can not produce motion in a body, जो motion in a body, body में मोशन नहीं प्रोड्यूस कर सकते हैं, but only change its shape, but only shape change करते हैं, तो ऐसे फोर्सेस क्या कहलाते हैं, balance forces. So balance forces are the forces which can not produce motion in a body but can change its shape. Okay students, note कर लीजिए। Now students, question number 9, name the unbalanced force which slow down a moving bicycle when we stop pedaling it. अब पहले अनबैलेंस फोर्स को मैं आपको समझा देता हूँ और बैलेंस फोर्स को भी थोड़ा बता देता हूँ क्या होता है। देखिए इसको मैं आपको एक एग्जांपल की हेल्प से बताता हूँ। ये एक टॉय कार है, खिलौने वाली जो गाड़ी होती है, ठीक है, ये इसके व्हील्स हैं। ओके स्टूडेंट्स, ये इसके व्हील्स हैं। अब देखो कार के ऊपर फोर्स ऑफ ग्रेविटी किधर लगता है, नीचे की डायरेक्शन में, ठीक। तो ये देखिए फोर्स ऑफ ग्रेविटी, आप इसको बोल दो force of gravity. Force of gravity का मतलब क्या होता है कि जो अर्थ की ग्रेविटी है वो कितने Force से इस ऑब्जेक्ट को अपनी तरफ खींच रही है। ये कार रखी हुई किसी सरफेस पे, ठीक, तो अर्थ क्या करती है, हर एक ऑब्जेक्ट पे अपने सेंटर की तरफ एक Force लगाती है जिसको हम Force ऑफ ग्रेविटी बोलते हैं, या फिर इसको हम बॉडी का वेट भी बोलते हैं, ठीक है ना। Force ऑफ ग्रेविटी इसको बोल दीजिए या इसको बोल दीजिए आप वेट ऑफ द बॉडी। क्या बोल दीजिए, वेट ऑफ द बॉडी। बात क्या है, सेम है, वेट भी एक तरीके का क्या है, Force है। ओके स्टूडेंट्स, करेक्ट। तो सपोज ये Force ऑफ ग्रेविटी कितना है, एफ वन है, कितना है, एफ वन है, इसकी वैल्यू कितनी है, एफ वन है, मान लो नाम रख दिया भाई Force एफ वन है, Force ऑफ ग्रेविटी एफ वन है, नीचे की डायरेक्शन में, यानी कि कार को ग्राउंड ऐसे खींच रहा है, ठीक, Force ऑफ ग्रेविटी से, F one Force of gravity से। अब ये कार क्या करती है, ये कार ऐसे सरफेस को दबाती है, कितने Force से, अपने वेट वाले Force से दबा रही है ना, देखो ना लगातार दबा के रख रही है ऐसे। तो जब ये कार का जो वेट है, जब ये ग्राउंड को दबाता है ऐसे, तो ग्राउंड इस कार को एक रिएक्शन देता है, याद रखिएगा। कार ने क्या किया, ग्राउंड के ऊपर एक्शन किया और ग्राउंड कार को एक रिएक्शन देगा। कितना रिएक्शन देता है, तो ये देखिए, ये कार को एक रिएक्शन मिलेगा ग्राउंड की तरफ से। रीजन क्या है, समझ में आ गया, कार को किसने खींचा, अर्थ की Force ऑफ ग्रेविटी ने। अब खींचा तो कार का कुछ ना कुछ वेट होगा, मतलब जितने Force से अर्थ अपने सेंटर की तरफ इस कार को खींचेगी ना, वही कार का वेट हो गया। अब ये कार का वेट जो है ये ग्राउंड पे लग रहा है, तो ग्राउंड इसको एक रिएक्शन देगा। एक्शन रिएक्शन लॉ से आप बोल सकते हो, ठीक। कार ने ग्राउंड को एक्शन दिया अपने वेट की वजह से, ग्राउंड कार को रिएक्शन देगा ऊपर की डायरेक्शन में। तो ये हो गया, देखिए यहाँ पर <clears throat> एक रिएक्शन Force ऊपर मिला, ठीक, ये एक रिएक्शन Force ऊपर मिला, इसको जनरली नॉर्मल भी बोलते हैं, बट आप ज़्यादा टेंशन मत लो, इसका नाम है एफ टू। अब देखो ये दोनों एक दूसरे को बैलेंस कर लेते हैं, मतलब समझो जितना वेट नीचे लग रहा है उतना ही रिएक्शन ग्राउंड कार को दे रहा है, यानी कि F one is equals to F two होता है, ठीक। क्या होता है, F one is equals to F two होता है, ठीक। तो ये वर्टिकल डायरेक्शन में लगने वाले दो Force हैं, ये वर्टिकल डायरेक्शन है एफ वन एफ टू, ठीक। ये दोनों Force कैसे हैं, कार के ऊपर लग रहे हैं, ऑब्वियसली कार का वेट नीचे और रिएक्शन कार पे ऐसे ऊपर। तो कार, इस कार के ऊपर वर्टिकल डायरेक्शन में ये जो दो Force लग रहे हैं ये बैलेंस Force का एग्जाम्पल है। किसका Force का, बैलेंस्ड Force का एग्जाम्पल है। ये दोनों तो हो गए बैलेंस Force, इसको आप छोड़ो। बैलेंस Force क्या होते हैं, जिनका रिजल्टेंट कितना आता है, जीरो आता है। रिजल्टेंट मतलब नेट Force कितना आता है, जीरो। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको समझाने के लिए बता देता हूँ, मान लो फाइव न्यूटन का Force, वैसे तो फाइव न्यूटन का Force बहुत ज़्यादा होता है, बट मान लो कार का वेट नीचे है फाइव न्यूटन और इसको रिएक्शन मिल रहा है कितना, फाइव न्यूटन। अब बताओ एक फाइव न्यूटन ऊपर है एक नीचे है, और Force एक वेक्टर क्वांटिटी होती है, तो एक को आप प्लस मान लो, एक को आप माइनस मान लो, ठीक। सपोज ऊपर वाले Force को आप प्लस मान रहे हैं और नीचे वाले को आपने माइनस साइन से दिखा दिया, नीचे वाले को प्लस ऊपर वाले को माइनस मान सकते हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। कोई पूछेगा प्लस माइनस क्यों माना तो उसको बोल देना Force एक वेक्टर क्वांटिटी है, इसमें डायरेक्शन भी होती है। तो ऊपर वाले Force को हमने पॉजिटिव से और नीचे वाले Force को हमने किससे दिखाया, नेगेटिव से दिखाया। ओके स्टूडेंट्स, अब बताओ यहाँ पे net force in vertical direction कितना आ गया। वर्टिकल मतलब ये वाली डायरेक्शन में, वाई एक्सिस में, ठीक। नेट वर्टिकल Force कितना आ गया, नेट वर्टिकल Force कितना आ गया, तो जवाब है F one plus F two, F one plus F two, लेकिन एफ वन कितना है, प्लस फाइव है, और प्लस एफ टू कितना है, minus five. F one plus five, F two minus five, so plus five plus minus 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 five cancel हो जाएगा, नेट Force कितना आ गया, जीरो। तो वर्टिकल डायरेक्शन में नेट Force कितना आ गया, जीरो। इसलिए मैं बोल रहा था कि एफ वन एफ टू किसके एग्जाम्पल हैं, बैलेंस Force के। बैलेंस Force क्या होते हैं, ऐसे Force जिनका रिजल्टेंट कितना आता है, जीरो आता है, जिनका नेट Force कितना आता है, जीरो। तो इन दोनों का नेट इफेक्ट कितना है, जीरो, ठीक। कहने के लिए बस इस बॉडी पे लग रहे हैं, इसका नेट जीरो है, यानी कि कार ना तो ऊपर जाएगी और ना नीचे जाएगी, क्योंकि दोनों ने एक दूसरे को बैलेंस कर लिया, ठीक। ये तो हो गया बैलेंस Force. अब आइए हम आपको दिखाते हैं अनबैलेंस Force. हम क्या करेंगे, इस कार को पुश करेंगे यहाँ से ऐसे। तो जब हम कार को ऐसे पुश करेंगे तो इधर Force लगेगा एक। हमने कार को पुश किया, कार स्टार्टिंग में चलती नहीं है। फिर हम और तेजी से पुश करते हैं, धक्का लगाते हैं, धक्का लगाने का मतलब एक Force लगा रहे हैं, ठीक। फिर थोड़ी देर के बाद लगाते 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 कार अचानक से चल पड़ती है। तो ऐसा क्या होता है पता है आपको, जब आप इधर पुश कर रहे हो तो क्या हो रहा है, कार के जो व्हील्स हैं और जो ग्राउंड है इसके बीच में एक अलोंग the surface एक Force काम करता है। इस Force को हम क्या बोलते हैं, फ्रिक्शनल Force. क्या बोलते हैं इसको, फ्रिक्शनल Force बोलते हैं। अब मेरी बात ध्यान से सुनिए, क्या होता है कि ये फ्रिक्शनल Force अपने आप को मेंटेन करता है, मतलब जैसे जैसे आप इसको पुश कर रहे हो आप इसको इधर चलाना चाहते हो और फ्रिक्शनल Force व्हील्स और कार के जो टायर्स हैं, व्हील्स हैं, उसके और ग्राउंड के बीच में फ्रिक्शनल Force अपोजिट डायरेक्शन में लगता है। याद रखिएगा, फ्रिक्शनल Force मोशन को अपोज करने की कोशिश करता है। समझने के लिए समझो, मैंने यहाँ से लगाया पुश वन न्यूटन का, फ्रिक्शन भी कितना हो गया वन न्यूटन। मैंने अपना Force बढ़ा के कर लिया टू न्यूटन, फ्रिक्शन भी हो गया टू न्यूटन। फिर मैंने अपना Force बढ़ा के कर लिया थ्री न्यूटन, अब फ्रिक्शन बढ़ नहीं पाया। फ्रिक्शनल Force बॉडी के मोशन को अपोज करता है, लेकिन एक हद तक करता है, उससे ज़्यादा वो अपने आप को मेंटेन नहीं कर पाता, उसकी वैल्यू कुछ ना कुछ होती है, वो फिक्स होती है, ठीक, ओके। तो हम यहाँ से लगा रहे थे वन न्यूटन, फ्रिक्शन ने अपने आप को बना लिया वन न्यूटन, बॉडी को चलने नहीं देना चाहता ये। हमने लगाया टू न्यूटन, फ्रिक्शन ने अपने आप को बना लिया टू न्यूटन। हमने जैसे ही थ्री लगाया, अब फ्रिक्शन अपने आप को थ्री नहीं बना पाया, ठीक। तो जैसे ही ऐसा होता है कि मैंने जो Force लगाया वो फ्रिक्शन से ज़्यादा हो जाता है। मान लो कि फ्रिक्शनल Force अपने आप को कितना मैक्सिमम मेंटेन कर पाया था, ओनली थ्री न्यूटन, और साइन लगा रहा हूँ माइनस का, क्योंकि फ्रिक्शनल Force की डायरेक्शन इधर है और मैंने लगा दिया इस पर फाइव न्यूटन का टोटल।
तो ये जो दोनों Force हैं ये किसका एग्जांपल है? अनबैलेंस Force का एग्जांपल है। येलो वाला जो मैंने आपको दिखाया है अनबैलेंस्ड Force का एग्जांपल है ये दोनों Force. कौन से? एक तो जो मैंने, कौन कौन से Force यहाँ पे एग्जांपल है, एक जो मैंने पुश लगाया है मेरे, मेरी तरफ से जो पुश है, और दूसरा कौन सा? Frictional Force। क्यों ये अनबैलेंस Force है? क्योंकि फ्रिक्शनल Force, ओके। क्यों ये अनबैलेंस Force है? ये अनबैलेंस Force इसलिए क्योंकि इन दोनों का जो नेट Force है, इन दोनों का जो नेट Force है वो यदि आप निकालोगे, ठीक है, तो लेफ्ट से राइट वाले को मैंने प्लस से दिखाया है और राइट से लेफ्ट वाले Force को मैंने नेगेटिव दिखाया है। मैंने बताया ना वेक्टर क्वांटिटी होती है Force, इधर वाले को पॉजिटिव ले लो, इधर वाले को नेगेटिव ले लो, क्या फर्क पड़ता है, ठीक। तो नेट Force यदि आप निकालोगे तो नेट Force कैसे मिलेगा? जो पुश, पुश वाला Force है और प्लस फ्रिक्शनल Force जो है, ठीक। चलिए निकालिए, पुश कितना है? प्लस फाइव और प्लस फ्रिक्शनल Force कितना है? माइनस टू। आंसर कितना आएगा? प्लस फाइव और plus minus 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 two, plus five minus two, plus three, plus three newton आ रहा है। बात समझो, प्लस थ्री आने का मतलब है, साइन प्लस आने का मतलब है कि नेट Force की डायरेक्शन किधर है, प्लस किधर माना था, इधर, ठीक। तो नेट Force आएगा इधर, ये लीजिए इधर आ गया नेट Force, इधर आ गया नेट Force, और ये नेट Force कितना है? थ्री न्यूटन है। यानी कि बॉडी पे कहने के लिए तो ये दोनों Force लगे, फाइव और थ्री, फाइव मैंने लगाया टोटल और थ्री लग गया फ्रिक्शन, लेकिन नेट Force कितना काम कर रहा है? थ्री नहीं आना चाहिए, फाइव माइनस, अच्छा थ्री न्यूटन का फ्रिक्शनल है, फ्रिक्शनल थ्री रख दो भैया, कोई दिक्कत नहीं है, लो। तो आंसर कितना आ जाएगा? टू, ठीक। तो नेट Force कितना आ जाएगा? टू न्यूटन। तो ये जो बॉडी है ये टू न्यूटन के नेट Force से इधर अब मूव करेगी, तो मेरी जो कार है वो टू न्यूटन के Force से लेफ्ट से राइट मूव करेगी। ओके स्टूडेंट्स, प्लस साइन बता रहा है लेफ्ट से राइट, अगर आंसर माइनस में आया होता तो राइट से लेफ्ट। ओके स्टूडेंट्स, अब सुनो, तो नेट फोर्सेस क्या, सॉरी अनबैलेंस फोर्सेस क्या होते हैं? अनबैलेंस फोर्सेस ऐसे फोर्सेस होते हैं जिनका नेट Force जीरो के इक्वल नहीं आता है। बैलेंस Force में ये देखिए, बैलेंस Force में क्या होता है? नेट Force जीरो होता है। ये वर्टिकल वाले बैलेंस थे दोनों, वेट और रिएक्शन, ये बैलेंस फोर्सेस के एग्जांपल थे। और अनबैलेंस फोर्सेस ऐसे फोर्सेस होते हैं, बहुत सारे हो सकते हैं, हमने तो दो ही लिए यहाँ पर, हॉरिजॉन्टल में लिए हैं, ये हॉरिजॉन्टल, ऐसे वाले Force हॉरिजॉन्टल, ऐसे वाले वर्टिकल, ये हॉरिजॉन्टल है, ठीक। सो यहाँ पे जो हॉरिजॉन्टल Force लग रहे हैं, जो मेरा पुश है और जो फ्रिक्शनल Force है, ये अनबैलेंस फोर्सेस के एग्जांपल हैं, क्योंकि इनका जो नेट Force है वो जीरो के इक्वल नहीं आ रहा है। नेट Force कितना आ गया? कुछ ना कुछ आ गया, कितना आ गया? टू आ गया। बात समझ में आई? अब आ जाओ अपने बाइसाइकिल के क्वेश्चन पे, ठीक, इतना नोट कर लो। अब आ जाओ अपने बाइसाइकिल के क्वेश्चन पे। ओके स्टूडेंट्स, इतना नोट कर लो। अब देखो, इसने आपसे क्या क्वेश्चन पूछा बताइए? इसने आपसे पूछा कि name the unbalanced forces which slows down a moving bicycle when we stop pedalling it. जब आप अपनी बाइसाइकिल चलाते हो और पैडलिंग स्टॉप कर दोगे आप, ठीक, तो कौन से ऐसे अनबैलेंस Force होते हैं जो आपको स्टॉप कर देते हैं थोड़ी देर के बाद। तो ये ग्राउंड है और ये मेरी बाइसाइकिल है, ठीक है, ये मेरी बाइसाइकिल है, चली जा रही है इस तरीके से। ओके स्टूडेंट्स, now मैंने पैडलिंग करना बंद कर दिया तो मैं देखता हूँ भाई मेरी साइकिल रुक जाती है, उसकी स्पीड धीरे धीरे कम हो जाती है। ऐसा क्यों होता है? तो जवाब है ऐसा ये इसलिए होता है क्योंकि देखिए स्टार्टिंग में क्या था, मैंने इधर से पैडलिंग कर करके सपोज 5 न्यूटन का Force मेंटेन रखा था सपोज, और ऑपोजिट डायरेक्शन में क्या लग रहा था, फ्रिक्शनल Force लग रहा था। ऑपोजिट डायरेक्शन में कितना लग रहा था, क्या लग रहा था, फ्रिक्शनल Force लग रहा था। का जो मेरी साइकिल के टायर्स हैं और रोड के बीच में फ्रिक्शनल Force लग रहा था, लेट अस से वो लगातार फ्रिक्शनल Force लग रहा था कितने का, माइनस थ्री न्यूटन का, ठीक, इस डायरेक्शन में माइनस, इस डायरेक्शन में प्लस, ठीक। तो बताओ अभी इस साइकिल के ऊपर नेट Force कितना काम कर रहा था, नेट Force कितना काम कर रहा था इस पे, इस पे नेट Force काम कर रहा था, समझने के लिए बता रहा हूँ, फाइव प्लस माइनस थ्री कितना आ रहा था, प्लस टू न्यूटन। ओके, तो टू न्यूटन से जो मेरी बॉडी थी वो इधर मूव कर रही थी, साइकिल मूव कर दिया। अब आपने पैडल लगाना तो बंद कर दिया, पैडल लगाना तो आपने बंद कर दिया, ठीक है। तो जब पैडल लगाना बंद कर दोगे तो ये आपने ये वाला Force लगाना बंद कर दिया, ठीक है। अपने इनर्शिया के कारण साइकिल कुछ दूर तक जाएगी, लेकिन लगातार फ्रिक्शनल Force क्या कर रहा है, उसका अपोज कर रहा है। ध्यान से देखिए, फ्रिक्शनल Force क्या कर रहा है, इसको, इसके मोशन को अपोज कर रहा है। आपने तो लगाना बंद कर दिया, अब क्या हो जाएगा, धीरे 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 आपका Force ये वाला हो जाएगा जीरो, और ये इफेक्ट में आने लगेगा धीरे धीरे, ये आपके मोशन को क्या करेगा, अपोज करेगा। आप तो लगा, आप तो लगा नहीं रहे हो, आपके द्वारा लगाया गया Force क्या हो गया, जीरो। हाँ, अचानक से जीरो नहीं हो जाएगा, पैडलिंग आप रोकोगे, ठीक है ना, तो अपने इनर्शिया के कारण कुछ दूर तक ये चलेगी, ऐसी बात नहीं है, लेकिन फ्रिक्शनल Force इसका क्या करेगा, अपोज करेगा, ठीक। तो यहाँ पे कौन सा अनबैलेंस Force है, अच्छा फ्रिक्शनल Force को क्यों अनबैलेंस Force बोल रहे हैं, क्योंकि फ्रिक्शनल Force और मेरे द्वारा लगाया गया जो Force है उसका जो नेट निकालोगे वो जीरो नहीं आ रहा है, रिजल्टेंट Force जीरो नहीं आ रहा है। जब तक आप पैडलिंग कर रहे थे तब तक भी नेट Force कितना था, कुछ ना कुछ था, और जब आप रोक ही दोगे बाद में तब भी नेट Force कुछ ना कुछ होगा, ठीक है। और वो नेट Force की डायरेक्शन किधर होगी, अब इधर होगी, ठीक। अब आ जाइए आप अपने क्वेश्चन पे स्टूडेंट्स। ओके, तो कह रहा है कि name the unbalanced force which slows down a moving bicycle when we stop pedalling it. Okay, तो सपोज ये आपकी बहुत आसान क्वेश्चन है, अब तो ये, ये ग्राउंड है और इस पे आप बाइसाइकिल इस तरीके से चला रहे हो। ओके स्टूडेंट्स, ठीक है। अब एक बात बताओ, आप पैडलिंग करते हो तो कुछ Force लगाते हो, कितना, let us से 5 न्यूटन, एग्जांपल ले रहा हूँ। और यहाँ देखिए ये जो व्हील्स हैं और रोड है, इसके बीच में एक फ्रिक्शनल Force काम कर रहा है ऑपोजिट डायरेक्शन में, एक फ्रिक्शनल Force काम कर रहा है ठीक है, एक फ्रिक्शनल Force काम कर रहा है। ओके स्टूडेंट्स, ये आपके मोशन को अपोज करता है। हालांकि एयर रेजिस्टेंस भी है, क्योंकि आप ऐसे चलते हो, ठीक, तो एयर के मॉलिक्यूल्स जो होते हैं वो आपकी बॉडी में लगातार टच करते हैं। ऑब्वियसली यहाँ एयर के मॉलिक्यूल्स हैं, जब आप ऐसे चलोगे तो वो मॉलिक्यूल आपको रोकने की कोशिश करेंगे, यानी कि आप ऐसे जा रहे हो, एयर रेजिस्टेंस ऐसे लग रहा है। तो दो Force होते हैं, ऐसी बात नहीं है, फ्रिक्शनल Force होता है और एयर रेजिस्टेंस होता है। लेकिन हम जनरली क्या करते हैं, हम एयर रेजिस्टेंस को क्या करते हैं, इग्नोर कर देते हैं, ठीक है, हम इसको कभी-कभी इग्नोर कर देते हैं। तो इस आंसर में हमने क्या किया, एयर रेजिस्टेंस को इग्नोर कर दिया मान लीजिए। तो हमने कितना Force लगा रहे थे जब तक हम पैडलिंग कर रहे थे, पैडलिंग कर रहे थे 5 न्यूटन का, और फ्रिक्शन Force कितना लग रहा था, लेट अस से ये लग रहा था माइनस थ्री न्यूटन का, ठीक। माइनस थ्री क्यों, क्योंकि ऑपोजिट डायरेक्शन में लग रहा है। हमारी पैडलिंग का जो Force है, हम जो पैडलिंग के द्वारा जो Force पैदा कर रहे हैं वो इस डायरेक्शन में, और फ्रिक्शनल Force इस डायरेक्शन में लग रहा है। तो देखो ये जो हॉरिजॉन्टल Force है, ये वाले हॉरिजॉन्टल मतलब ग्राउंड के पैरेलल, ये ग्राउंड के पैरेलल जो Force है वो हॉरिजॉन्टल है, ये वाले हॉरिजॉन्टल, ये वाले वर्टिकल, ठीक। तो अभी हम यहाँ वर्टिकल Force की बात नहीं कर रहे हैं, वो सब छोड़ो आप। हॉरिजॉन्टल Force में आप देखो ये वाला एक Force है और एक ये वाला Force है, ठीक है। वर्टिकल में वही हो रहा होगा जो वहाँ है, ठीक है, वेट नीचे रिएक्शन ऊपर कैंसिल कर देगा, उसको छोड़ो, वो तो बैलेंस Force है। लेकिन ये दोनों Force कैसे हैं, अनबैलेंस है। क्यों, इसका नेट Force कुछ ना कुछ आ रहा है। कैसे, 5 इधर से, 3 माइनस थ्री इधर से, 5 माइनस थ्री टू, तो 2 न्यूटन से ये इधर जा रही है, ठीक। तो यहाँ जो है नेट Force आपने निकाला, नेट Force आपने निकाला वो कितना आ गया, 5 माइनस थ्री कितना आ गया, 2 न्यूटन, ठीक। तो नेट Force 2 आया which is not equals to 0, जो कि इक्वल नहीं। इसलिए मैं बोल रहा हूं कि ये दोनों जो Force है, ठीक, कौन सा Force, एक तो पैडलिंग ने जो Force पैदा किया है ये वाला, और फ्रिक्शनल Force, ये दोनों Force किसके एग्जाम्पल हैं, ये एग्जाम्पल हैं अनबैलेंस के। क्यों, क्योंकि नेट Force 0 नहीं आया। तो ये हो गए अनबैलेंस Force के एग्जाम्पल, अनबैलेंस्ड Force के एग्जाम्पल। ओके स्टूडेंट्स, हो गए। अब सुनो, अब उसने हमको बोला है कि जब हम इस, अ, पैडलिंग स्टॉप कर देते हैं तो कौन सा ऐसा अनबैलेंस Force होता है जो हमें स्टॉप कर देता है। आपने देखा, आप पैडलिंग स्टॉप कर दो, पैडल मारना बंद कर दो, तो आप थोड़ी देर के बाद रुक जाते हो जाके। क्यों रुक जाते हो बताओ? कौन सा ऐसा Force है जो आपको अपोज करता है आपके मोशन को, कौन सा ऐसा अनबैलेंस Force है? तो जवाब है फ्रिक्शनल Force. बस आंसर यही, यही, यही तो आपके मोशन को अपोज करता है। तो बस बहुत आसान क्वेश्चन था, मैंने आपको समझाया पूरा, ठीक है। Frictional is the, friction is the unbalanced force which slows down a moving bicycle when we stop paddling it. अगर आप चाहते तो इसमें ये भी लिख सकते थे frictional plus air resistance. Air resistance को हमने इग्नोर कर दिया है, मान रहे हैं कि एयर रेजिस्टेंस बहुत कम है तो उसको छोड़ दो, ठीक। तो इसका आंसर नोट कर लीजिए। Now students लेते हैं क्वेश्चन नंबर 10। कह रहा है state whether the following statement is true और false. Unbalanced forces acting on a body changes, change its shape. जो अनबैलेंस Force होते हैं क्या वो बॉडी का शेप चेंज कर देते हैं? तो जवाब है नहीं, फॉल्स। ये स्टेटमेंट फॉल्स है। आइए मैं आपको समझाता हूँ, थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ बच्चों, बैलेंस फोर्सेस क्या होते हैं। बैलेंस बैलेंस फोर्सेस क्या होते हैं? देखिए, जब किसी बॉडी पे बहुत सारे Force लग रहे हो, एग्जाम्पल के तौर पे ये एक ऑब्जेक्ट है, ठीक, और इसको आपने इधर से फाइव न्यूटन से खींचा और मैंने इधर से फाइव न्यूटन से खींचा, ठीक, ऐसे हम लोग खींच रहे हैं। फाइव न्यूटन से आप अपनी तरफ, फाइव न्यूटन से मैं अपनी तरफ। ये बॉडी किधर जाएगी बताओ? कहीं नहीं जाएगी, क्योंकि इसके ऊपर कहने के लिए तो दो Force लग रहे हैं, लेकिन दोनों का नेट Force रिजल्टेंट कितना आ रहा है? जीरो। फाइनल Force कितना आ रहा है? जीरो। आपके वाले फाइव न्यूटन ने मेरे वाले फाइव न्यूटन को कैंसिल कर दिया, इक्वल एंड अपोजिट Force लग रहे हैं, ये ऐसे फाइव फाइव कैंसिल हो जाएगा तो नेट Force कितना हो जाएगा? जीरो। ठीक, तो यहाँ पर क्या हो गया, नेट Force कितना हो गया, नेट Force कितना हो गया, जीरो हो गया। राइट वाले Force को प्लस फाइव, लेफ्ट वाले Force को माइनस फाइव मान लिया, ठीक, क्योंकि Force एक वेक्टर क्वांटिटी है तो राइट वाले को प्लस से दिखाया, लेफ्ट वाले को माइनस से दिखाया, ठीक। तो सपोज ये एफ वन है, ठीक, और ये क्या है, एफ टू है, ओके। तो अगर आपने यहाँ F one plus F two किया, नेट Force निकाला तो कितना आया, एफ वन प्लस फाइव है और एफ टू कितना है, माइनस फाइव है। नेट Force कितना हो गया, plus five plus minus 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 five, net force कितना हो गया, जीरो न्यूटन, ठीक। तो जब एक बॉडी पे बहुत सारे Force लग रहे होते हैं और उनका नेट Force निकालने पर आंसर अगर जीरो आता है, यानी कि नेट Force अगर जीरो आ जाता है, नेट Force यदि कितना आ जाता है, जीरो आ जाता है, तो ऐसे फोर्सेस को हम क्या बोलते हैं, ऐसे फोर्सेस को हम बैलेंस फोर्सेस बोलते हैं। तो ये जो दो Force लगे एफ वन एफ टू, ये जो इस डायग्राम में एफ वन एफ टू है, ये किसका एग्जाम्पल है, बैलेंस फोर्सेस का एग्जाम्पल है, ठीक है स्टूडेंट्स। अब ध्यान दीजिएगा, बैलेंस Force जो है वो क्या नहीं कर पाते हैं। इस क्वेश्चन में सब कुछ आपको बता देता हूँ। Balance forces can not, can not, can not produce motion in a stationary body, can not produce, can not produce motion. Body में मोशन नहीं पैदा कर पाएंगे, मोशन नहीं करा पाएंगे अगर कोई स्टेशनरी बॉडी नहीं चलेगी। आपने एग्जांपल देखा, फाइव से मैंने खींचा, फाइव से आपने खींचा, ये नहीं चलेगी। और अगर कोई बॉडी मोशन में है और जितनी स्पीड से जा रही उतनी ही स्पीड से जाती रहेगी अगर इस पे बैलेंस Force लग जाए। सोचो, ये एक बॉडी है फाइव मीटर पर सेकंड से जा रही है, अचानक से हम और आप कूद के आगे सुपरमैन बन के इसके ऊपर, आपने भी इसको फाइव से खींचा, मैंने भी फाइव से खींचा। सुन लो, फाइव ये एक कांस्टेंट स्पीड से जा रही थी सपोज टेन मीटर पर सेकंड से, ठीक। अचानक से आप भी और मैं दोनों एक ही टाइम पे इसके ऊपर आ गए, आपने इधर खींचा, मैंने इधर खींचा इसको फाइव फाइव न्यूटन से, फिर से नेट Force जीरो आ गया। इसकी स्पीड पे कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा, इसके मोशन पे कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा, क्योंकि नेट Force कितना आ गया, जीरो। तो ये जिस डायरेक्शन में जा रही थी उसी डायरेक्शन में उतनी ही स्पीड से जाती रहेगी, क्योंकि कहने के लिए तो फिर से दो Force लग गए, लेकिन दोनों एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे क्योंकि इक्वल एंड ऑपोजिट है। तो नेट Force क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा फिर से। तो फिर से ये दोनों Force कैसे आपके बैलेंस Force के एग्जाम्पल हैं, यानी कि बैलेंस Force बॉडी के मोशन को भी डिस्टर्ब नहीं कर सकते, यानी कि अगर कोई बॉडी मोशन में है तो उसको रेस्ट पे नहीं ला पाएगा, ठीक है। Can not produce motion, can not stop a moving body, और मूविंग बॉडी को स्टॉप नहीं कर पाता है, और मूविंग बॉडी की स्पीड नहीं चेंज कर पाएगा, मूविंग बॉडी की वेलोसिटी यानी कि उसकी डायरेक्शन नहीं चेंज कर पाएगा। नेट Force ही जब जीरो हो गया तो कुछ कर ही नहीं पाएगा, ऐसा थोड़ा ना इधर जा रही इधर घुमा देगा इसको, नहीं। तो ये सब बातें आपको समझ में आ गई होंगी I think. और ज़रूरी नहीं है कि दो ही Force लग रहे होंगे बॉडी पे, दो से ज़्यादा Force भी लग सकते हैं, ठीक है स्टूडेंट, दो से ज़्यादा Force भी लग सकते हैं। दो Force लेके मैंने आपको बताया है, ठीक। तो नेट Force अगर जीरो है तो इसको बैलेंस Force बोलते हैं ऐसे फोर्सेस को। ये क्या नहीं कर सकते हैं, ये can not produce motion, motion नहीं करा सकते हैं, स्टेशनरी बॉडी है, रुकी है तो रुकी रहेगी। Can not stop a moving body, कोई बॉडी चल रही है तो उसको स्टॉप नहीं कर सकते, यानी कि उसकी स्पीड में नहीं चेंज कर सकते हैं, और उसकी डायरेक्शन में भी नहीं चेंज कर सकते हैं। सुन लीजिए, वो जिस डायरेक्शन में जितनी स्पीड से जा रही है जाती रहेगी। लेकिन जो बैलेंस Force होते हैं आपके, वो क्या करेंगे, can produce balance force, can produce balance force can change the shape, can change the shape. Balance force बच्चों शेप चेंज कर सकते हैं, याद रखिएगा, ठीक। जैसे कोई बलून है, ठीक, ये बलून लिया आपने, इधर फाइव न्यूटन से आपने प्रेस किया, इधर फाइव न्यूटन से प्रेस किया, तो ये बलून चलेगा नहीं, मोशन तो नहीं करेगा, लेकिन हाँ अब ये फाइव फाइव, एक फाइव इस डायरेक्शन में, एक फाइव इस डायरेक्शन में, तो नेट Force कितना हो जाएगा, जीरो, अपोजिट डायरेक्शन में ना, तो नेट Force फिर से जीरो आ गया। तो ये जो एफ वन एफ टू इस पे लगे हुए हैं फाइव फाइव के, फाइव इधर से फाइव इधर से, बलून का ऐसा, हालांकि फाइव न्यूटन Force बहुत ज़्यादा होता है, मैं जस्ट एग्जांपल बता रहा हूँ, फाइव न्यूटन इधर फाइव, जितना इधर उतना इधर, ये तो नेट Force कितना आ जाएगा, जीरो, दोनों एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे, नेट Force जीरो आ जाएगा, तो बलून मोशन तो नहीं करेगा, कोई बात नहीं, ना इधर जाएगा ना इधर, लेकिन पिचक जाएगा, वो <laughs> पिचकने का मतलब उसका शेप चेंज हो जाएगा, है ना। तो बलून ऐसा हो जाएगा, ये देखिए, ये ऐसे, मतलब यहाँ से शेप चेंज हो जाएगा, दब जाएगा, ठीक है ना, शेप चेंज हो जाएगा इसका। पहले ऐसा गोल दिखाई पड़ रहा था, अब थोड़ा सा दब जाएगा ऐसे। तो बैलेंस Force क्या कर सकते हैं आपके, ये शेप को चेंज कर सकते हैं, इतनी बातें आप ध्यान रखिएगा, ठीक। अब अनबैलेंस फोर्सेस क्या होते हैं आपके, अनबैलेंस फोर्सेस क्या होते हैं, यहाँ पे देखिए, अनबैलेंस्ड फोर्सेस क्या होते हैं। अनबैलेंस्ड फोर्सेस ऐसे फोर्सेस होते हैं जब आपका जो नेट Force है वो जीरो नहीं आना चाहिए। एक बॉडी पे लगने वाले जब बहुत सारे फोर्सेस होते हैं और net force not equal to zero होता है, तो ऐसे फोर्सेस को हम क्या बोलते हैं, अनबैलेंस्ड फोर्सेस। ओके, जैसे कि ये एक ऑब्जेक्ट है, इसको आपने इस बार खींचा दस न्यूटन से अपनी तरफ, और मैं खींच रहा हूँ इसको फोर न्यूटन से। अब बताओ किधर जाएगी ये, ठीक, ये प्लस टेन है, राइट वाला प्लस और लेफ्ट वाला माइनस, ये एफ वन है suppose, F one plus ten है और एफ टू कितना है, माइनस फोर है। तो एफ नेट, नेट Force कितना आ जाएगा बताओ, नेट Force आएगा F one plus F two, F one plus F two, F one कितना है प्लस टेन और प्लस एफ टू कितना है, माइनस फोर। नाउ प्लस, अब यहाँ से कितना आ जाएगा देखो, plus ten plus minus minus four plus ten minus four plus six plus six newton, यानी कि नेट Force कितना आ जाएगा प्लस सिक्स। तो ये प्लस सिक्स से प्लस साइन ये बता रहा है कि लेफ्ट से राइट जा रही है, क्योंकि लेफ्ट से राइट वाले का साइन कैसा लिया, पॉजिटिव लिया। ओके, बात समझ में आई। तो नेट Force सिक्स न्यूटन के ऊपर लग रहा है, which is not equal to zero, जो कि जीरो के इक्वल नहीं है। तो ये दोनों जो Force लग रहे हैं एफ वन एफ टू, ये किसके एग्जाम्पल है, अनबैलेंस फोर्सेस के। तो अनबैलेंस फोर्सेस में आपको जितने भी Force होंगे सबका नेट Force जीरो के इक्वल नहीं मिलेगा, कुछ ना कुछ मिलेगा। अब जो अनबैलेंस फोर्सेस होते हैं वो क्या क्या कर सकते हैं, वो मोशन प्रोड्यूस कर सकते हैं, जो जो वो नहीं कर सकता था ये करेगा। Can number one produce motion, अगर कोई बॉडी कैन प्रोड्यूस मोशन, कोई बॉडी स्टेशनरी है तो उसको मोशन में ले आएंगे। नंबर टू, वहां पर can not stop moving object था, यहां पर जो अनबैलेंस Force होंगे वो मोशन में जो बॉडी होगी उसको स्टॉप कर सकते हैं, ठीक है, can stop a moving body, यानी कि कोई मूविंग बॉडी है उसको स्टॉप कर रहा है, यानी कि उसकी स्पीड में चेंज कर रहा है। कॉपी में लिख लीजिएगा भाई, ये पहले तेज जा रही थी, इस पर कुछ अनबैलेंस फोर्सेस ऐसे लगे कि जिसका रिजल्टेंट इधर आ गया, इसके मोशन की अपोजिट डायरेक्शन में आ गया, तो क्या करेगा, इसकी स्पीड को डिक्रीज कर देगा, धीरे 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 ये रुक जाएगी, ठीक। यानी कि अनबैलेंस फोर्सेस क्या करते हैं, स्पीड को भी चेंज कर सकते हैं और बॉडी की डायरेक्शन को भी चेंज कर सकते हैं। यस सर, मान लो अनबैलेंस फोर्सेस पे बहुत सारे लग रहे थे और जो नेट Force निकाला उसकी डायरेक्शन इधर आ गई, तो ये ऑब्जेक्ट जा इधर रहा था पर इधर मोशन करने लगेगा, ठीक। तो याद रखिएगा अनबैलेंस Force डायरेक्शन भी चेंज कर सकते हैं, स्पीड भी चेंज कर सकते हैं, ठीक है। Can change, can change direction, can change speed, can change, can change direction of the body, direction of the body, ठीक। और क्या कर सकते हैं, can change direction of the body, can change speed, can change speed. तो ये सारे पॉइंट आप नोट कर लेना, शॉर्ट में मैंने बता दिया है। ओके स्टूडेंट्स, तो ये सब बातें हैं। अब आ जाओ सवाल पे, कह रहा है state whether the following statement is true, unbalance forces acting on body change shape. नहीं भाई, शेप कौन चेंज करता है, बैलेंस Force, ठीक है, बैलेंस Force शेप चेंज करता है। तो बस ये स्टेटमेंट क्या है, फॉल्स है। और आंसर कैसे लिखा हमने, फॉल्स। रीजन बताया कि unbalance forces on a body changes speed, speed change कर सकते हैं और its direction of motion, direction of motion change कर सकते हैं, but does not change its speed, speed change नहीं कर सकते हैं। ओके, स्पीड कह रहा हूँ, सॉरी, शेप लिखा हुआ है, स्पीड नहीं, but does not change its shape. Okay, note कर लीजिए। Now students लेते हैं क्वेश्चन नंबर 11, कह रहा है when a ball is dropped from a height its speed increases gradually, name the force which causes this change in speed. Okay students, तो ध्यान से चेक करिए, ये देखिए ये कोई बॉल है, अभी तक हमने इसको ऐसे पकड़ के रखा है। अब आपको पता है ये बॉल है अगर, ठीक, तो हम अपनी मसल्स के द्वारा इस पर एक Force लगा के इसको अभी हमने रोका हुआ है। आपको पता है क्यों, क्योंकि ग्रेविटेशनल Force इसको नीचे खींच रहा है।
तो उतना ही Force मैंने लगा के रखा है तो रुका हुआ है अभी। अगर मैं ड्रॉप कर दूंगा, ड्रॉप मतलब ऐसा छोड़ दिया, ठीक, तो इसके ऊपर कौन सा Force लगेगा? Force ऑफ ग्रेविटी, जिसकी वजह से नीचे गिरेगा और धीरे धीरे इसकी स्पीड क्या होगी? इंक्रीज होगी, ठीक। अब ध्यान से सुनिए, जब तक मैंने इसको पकड़ के रखा था तब तक तो इस पर बैलेंस Force काम कर रहे थे, यस और नो। मान लो कि इसका कुछ ना कुछ बॉल का वेट है, अरे मान लो बॉल है या कोई ऑब्जेक्ट है, मान लो इसका कुछ वेट है, ठीक। वेट क्या होता है? जितने Force से अर्थ किसी ऑब्जेक्ट को अपनी तरफ खींचती है उस Force को ही हम वेट बोलते हैं। ग्रेविटेशन चैप्टर में डिटेल में पढ़ेंगे, अभी बस आप इतना समझो। बॉल को जितने Force से अर्थ अपने सेंटर की तरफ खींचती है वही क्या है? बॉल का वेट है। अब मान लो बॉल का वेट है टू, टू न्यूटन, मान लो वेट भी एक तरीके का Force होता है, डब्ल्यू का मतलब वेट, ओके। वेट क्या होता है? जितने Force से अर्थ किसी ऑब्जेक्ट को अपनी तरफ खींचती है, ठीक। तो इसकी, इस बॉल को अर्थ अपनी तरफ टू न्यूटन से खींच रही, तो मैंने अपने मस्कुलर मसल से इतना Force लगा के रखा है, कितना? टू न्यूटन का, जिस ऊपर की तरफ पकड़ा है ना, ऐसे ऊपर गिरेगा नहीं है, पकड़ के रखा है मैंने अपने हाथ से, ठीक। तो मैंने लगाया इसके ऊपर कितना? टू न्यूटन ऊपर की डायरेक्शन में, ऐसे समझो। बहुत सारे टीचर्स अगर वीडियो देख रहे होंगे, इजी करने के लिए बच्चों को मैं बता रहा हूँ कि हमने ऊपर इसको पकड़ के रखा है, वरना तो हम सारे Force कैलकुलेट कर लेंगे तब तो बहुत, ये देखिए ना, एक ये वाले फिंगर से इधर दबा के रखा है, ये वाले फिंगर से इधर दबा के रखा है, है ना। तो ऐसा तो फिर वेक्टर में जाना पड़ेगा हमें। आप बहुत आसान भाषा में, नीचे लग रहा है क्या? वेट, और हमने ऊपर की डायरेक्शन में इसको जितना वेट लग रहा है उतना ही Force से हमने इसको पकड़ के रखा हुआ है। तो अब देखो ये वाला टू न्यूटन हमने लगाया, ये इसका वेट है, टू से टू क्या होगा? कैंसिल, टू न्यूटन नीचे टू ऊपर, तो अभी नेट Force कितना आ रहा है? जीरो, ठीक। टू माइनस टू कितना हो गया? जीरो। दोनों ने एक दूसरे को कैंसिल कर दिया। इसमें से एक पॉजिटिव ले लो, एक नेगेटिव ले लो। मान लो <clears throat> नीचे वाला पॉजिटिव ले लिया, ऊपर वाला नेगेटिव, कोई भी पॉजिटिव कोई भी नेगेटिव ले लो। अगर ऊपर वाला पॉजिटिव ले लिया, नीचे वाला नेगेटिव ले लो, ठीक, उससे फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। Force एक वेक्टर क्वांटिटी है, ऊपर वाले डायरेक्शन में जो Force है उसको ले लिया आपने कैसा? पॉजिटिव प्लस में, नीचे वाले को माइनस में। तो अभी नेट Force कितना था इस पर? जीरो। तो अभी ये वाला Force और ये बैलेंस Force थे। कैसे Force थे? Balance Force। क्यों, क्या पढ़ाया था आपको? बैलेंस Force में नेट Force कितना आता है? जीरो। तो नेट Force जीरो था। जैसे ही आप इसको ड्रॉप कर दोगे, आपका जब ड्रॉप कर दोगे तो आपका ये वाला Force खत्म हो जाएगा। हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? खत्म हो जाएगा। अब इसके ऊपर एक ही Force लगेगा और वो क्या होगा? बॉडी का वेट लगेगा। बॉडी का वेट का मतलब Force ऑफ ग्रेविटी लगेगा। कहाँ? नीचे की तरफ। आपने जो एफ लगाया था वो कितना हो गया? जीरो। आपने तो हाथ हटा लिया ना, आपके द्वारा लगाया गया Force खत्म। अब इसका अगर नेट Force निकालोगे, एफ नेट कितना आ जाएगा? ये तो जीरो हो गया, तो जीरो प्लस टू, ये लीजिए। पिछली बार क्या हुआ था?
टू प्लस माइनस टू, ऊपर वाला Force पॉजिटिव और प्लस नीचे वाला Force नेगेटिव, टू और प्लस माइनस माइनस हो गया होगा, तो टू माइनस टू कितना हो गया होगा, जीरो, नेट Force जीरो, इसलिए वो दोनों कैसे थे, बैलेंस थे। आपने हाथ हटा लिया, ये खत्म हो गया। अब इन दोनों का नेट Force कितना आ रहा है, two plus two plus sign किधर लिया था, नीचे वाले Force को, यानी कि नीचे की डायरेक्शन में टू न्यूटन का Force लगेगा ऐसे। ओके, तो यही क्या है आपका एफ नेट है, और है किसके इक्वल, Force ऑफ ग्रेविटी के इक्वल है, ठीक है ना। तो अब ये किसका एग्जाम्पल है, अनबैलेंस Force का। जानबूझ के बता रहा हूं कि Force कौन से टाइप का है। भाई आपने आंसर लिख दिया कि Force ऑफ ग्रेविटी की वजह से नीचे आता, Force ऑफ ग्रेविटी क्या है, अनबैलेंस की बैलेंस, तो जवाब है अनबैलेंस Force ऑफ ग्रेविटी है, क्योंकि इन दोनों का नेट कितना आ गया, कुछ ना कुछ आ गया which is not equals to zero. और हमने क्या पढ़ा था, जब एफ नेट, जब एक बॉडी पे Force लग रहा है, आप बोलोगे सर ये तो लग ही नहीं रहा है, भैया पहले तो लग रहा था, आपने हटा लिया ना, तो अब इसका मैग्नीट्यूड जीरो हो गया, हम क्या करें, ठीक, तो हम तो नेट Force ही निकालेंगे। तो net Force is not equals to zero. जब नेट Force जीरो नहीं आता है तो ऐसे फोर्सेस को हम क्या बोलते हैं, अनबैलेंस्ड फोर्सेस। और अनबैलेंस्ड फोर्सेस बॉडी में मोशन प्रोड्यूस कर सकते हैं। तो ये Force ऑफ ग्रेविटी जो लग रहा है नीचे, जिसकी वजह से बॉडी नीचे आ रही है, वो एग्जाम्पल है अनबैलेंस Force का। ओके, तो बस ये आपकी नॉलेज के लिए मैंने बताया। अब देखो क्या कह रहा है, कह रहा है कि when a ball is dropped from a height, its speed increases gradually. Name the force which causes this change in speed. So the answer is force of gra-, force of gravity, या gravity is the force which causes this change in the speed of ball. Okay students, और बॉल की स्पीड वगैरह कैसे बढ़ती है हम ग्रेविटेशन वाले चैप्टर में डिटेल करेंगे।